दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका आपके ही चैनल Usha Ki Kiran में। दोस्तों Force Motors ने अपनी नई ट्रैवलर को नए BS6 engine plus नए BS6 features के साथ में लॉन्च कर दिया है। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे डिटेल के अंदर ट्रैवलर सुपर के बारे में, जिसको कि कंपनी ने 19 प्लस डी और 20 प्लस डी इस तरह के सीटिंग अरेंजमेंट में इसको निकाला है। और मेरे ख्याल से दोस्तों यूट्यूब पर पहली बार आपको इस तरह का डिटेल वीडियो देखने के लिए मिलेगा। तो दोस्तों आपसे एक गुजारिश है कि अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो इसे लाइक एंड शेयर अवश्य करिएगा। बात करते हैं दोस्तों इसके फ्रंट लुक से। यहाँ पर आपको काफ़ी शानदार इसका फ्रंट लुक दिखाई देता है, जिसके अंदर आपको हेलोजन बल्ब के साथ पे आने वाले इसके हेडलैम्प्स दिखाई देंगे और एलईडी के साथ में आने वाले इसके इंडिकेटर्स। तो काफ़ी बेहतरीन और काफ़ी पावरफुल लाइट आपको सामने की साइड में मिल जाती हैं। साथ ही दोस्तों Force Motors का बैजिंग क्रोम फिनिश के साथ में और एफ लोगो, जो कि अमूमन हर गाड़ी के अंदर आपको दिखाई देता था, वैसा ही लुक आपको यहाँ पर दिखाई देता है। दोस्तों अगर देखा जाए इसकी लंबाई चौड़ाई में आपको कोई खासा बदलाव नहीं मिलेगा। मेन जो बदलाव हुआ है वो इसके इंजन के अंदर हुआ है। फिर भी दोस्तों इसकी जो ऊंचाई मिलेगी आपको 2550 mm के आसपास इस गाड़ी की ऊंचाई मिलेगी और चौड़ाई मिलेगी 1900 mm के आसपास। दोस्तों ट्रैवलर सुपर की अगर हम ग्राउंड क्लियरेंस के बारे में बात करें तो 200 mm के आसपास का आपको यहाँ पर ग्राउंड क्लियरेंस मिलता है। साथ ही मिलेगा आपको सामने की साइड में semi elliptical leaf spring suspension with hydraulic shock absorber के साथ में। साथ ही दोस्तों यहाँ पर आपको सामने की साइड में एंटी रोल बार जैसी सुविधा भी मिल जाती है, जिससे कि आपकी ड्राइविंग कंफर्ट काफ़ी ईजी हो जाता है। दोस्तों बात करते हैं इस गाड़ी के साथ में आने वाले नए इंजन की। यहाँ पर आपको Force Motors का 2.6 CR यानी कि CRED आपको इंजन मिलेगा। BS6 engine के साथ में ये इंजन आएगा। अब आपको इस नए इंजन के साथ में एड ब्लू टैंक भी मिलेगा, यानी कि अब आपको यूरिया भी अपने इंजन के साथ में डालना पड़ेगा, यानी कि एक और अलग से आपका खर्चा बढ़ गया है। क्योंकि दोस्तों BS6 की गाड़ी है तो BS6 के जो पॉल्यूशन नॉर्म्स हैं उनको मीट करने के लिए इंजन के अंदर कुछ फिल्टर्स वगैरह लगाए हैं, कुछ कैटालिटिक कन्वर्टर लगाए हैं। तो यहाँ पर आपको एड ब्लू यहाँ पे नई गाड़ी के अंदर डालना पड़ेगा। तो 18 लीटर का आपको यहाँ पर एड ब्लू टैंक मिल जाता है। पच्चीस सौ छियानवे सीसी के आसपास इसका डिस्प्लेसमेंट होगा और 115 एचपी के आसपास का आपको यहाँ पर पावर मिलेगा 2950 आरपीएम के आसपास। दोस्तों 350 न्यूटन मीटर का बेहतर बेहतरीन टॉर्क मिलेगा 1400 से लेकर के 2200 आरपीएम के आसपास। दोस्तों नए इंजन के कारण इसका जो फ्रंट बोनेट है यहाँ पर इसकी 7 से लेकर के 8 इंच तक की जो है लंबाई थोड़ी बढ़ जाती है। ट्रैवलर स्मूथ की आपको बैचिंग मिलेगी और 2.6 जो है बैजिंग अमूमन हर ट्रैवलर के अंदर आपको दिखाई देती है। तो काफ़ी शानदार व्हील बेस मिलेगा दोस्तों। यहाँ पर आपको 4020 mm के आसपास का व्हील बेस मिलता है और 16 इंची के बेहतरीन आपको यहाँ पर टायर मिल जाते हैं। आप ट्यूबलेस टायर भी ले सकते हैं और ट्यूब टाइप दोनों ही प्रावधान आपके पास में हो जाते हैं। तो दोस्तों इस तरह के इसके टायर हैं, वजन और आयाम। दोस्तों ट्रैवलर की दोनों ही साइड में आपको बेजिंग मिलती है ग्राफिक्स के साथ में, जो कि इसके लुक को काफ़ी खूबसूरत बनाती है। साथ ही दोस्तों पैसेंजर्स की सेफ्टी का ख्याल रखने के लिए विंडो की दोनों ही साइड में यहाँ पर डबल रोड दी गई है, एक रेल टाइप की, जिससे कि आपके जो पैसेंजर है उनके जो अगर हाथ वगैरह बाहर निकालते हैं उनकी सेफ्टी यहाँ पर बनी रह पाए।
दोस्तों इस गाड़ी की अगर हम एक्स शोरूम प्राइस की बात करें तो पंद्रह लाख पचास हज़ार रुपये के आसपास इसकी एक्स शोरूम प्राइस है इंदौर में। फिलहाल दोस्तों हम इस वीडियो को वामन मोटर्स इंदौर से बना पा रहे हैं। अगर आप मुझे इंदौर के आसपास से देख रहे हैं तो आप यहां पर आकर के संपर्क कर सकते हैं। दोस्तों पीछे की साइड में आपको फोर्स की बैजिंग, ट्रेवलर सुपर की बैजिंग, इस तरह की बैजिंग आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगी क्रोम फिनिश के साथ में। और दोस्तों इस गाड़ी का जो ग्रॉस व्हीकल वेट है वो है चार हज़ार छः सौ पचहत्तर के जी के आसपास। दोस्तों नई BS6 की गाड़ियों के अंदर आपको कुछ सुविधाएं और मिल जाती हैं सेफ्टी नॉर्म्स के हिसाब से। यहाँ पर अब आपको मिलेंगे पीछे की साइड में रिवर्स पार्किंग सेंसर, जिससे कि अब आपकी गाड़ी जो है अब जब आप बैक करते हैं तो वो काफ़ी ईजी हो जाता है, क्योंकि इन सेंसर के माध्यम से आपको पता चलेगा कि आपके पीछे कहीं कोई ऑब्जेक्ट तो नहीं है या कोई वस्तु तो नहीं है। बात करते हैं दोस्तों नीचे की सस्पेंशन पीछे की, आपको मिलेगा semi elliptical leaf spring with hydraulic shock absorber के साथ में पीछे सस्पेंशन। यहाँ पर आप एंटी रोल बार जैसी सुविधा को भी ऑप्शनली ले सकते हैं। दोस्तों इसके बूट स्पेस की बात करें या इसके इमरजेंसी डोर पीछे की बात करें तो यहाँ पर आपको कोई ज़्यादा खासा सामान रखने के लिए तो जगह नहीं मिलती है। यहाँ पर आपको आपका स्पेयर व्हील देखने के लिए मिल जाता है। साथ ही दोस्तों इसके जो पीछे के डोर है इनको आप ऑलमोस्ट पूरा का पूरा बंद कर सकते हैं कैचर के द्वारा लॉक करके। तो दोस्तों अगर हम पीछे से गाड़ी के लुक को अगर अंदर की साइड में देखते हैं तो हमारी गाड़ी का लुक जो है कुछ इस प्रकार का दिखाई देता है। यहाँ पर दोस्तों ये जो गाड़ी है ट्रैवलर सुपर 19 प्लस डी और 20 प्लस डी इस तरह के दो तरह की सीटिंग अरेंजमेंट में आती है। फिलहाल हमारे सामने जो गाड़ी है इसके अंदर आपको 21 लोगों की बैठने की व्यवस्था है ड्राइवर समेत। 70 लीटर का आपको डीजल टैंक मिलेगा इस गाड़ी के साथ में। और अब बात करते हैं दोस्तों हम यहाँ पर इसकी ड्राइविंग कंफर्ट की। काफ़ी बड़ा सारा यहाँ पर आपको ORVM मिलता है जिसको कि आप मैनुअली एडजस्ट कर सकते हैं अपनी दिशा और डायरेक्शन के अनुसार। साथ ही यहाँ पर दोस्तों ORVM के ऊपर आपको इंडिकेटर जैसी सुविधा भी मिल जाती है जो कि आपकी नाइट के समय में विजिबिलिटी को बढ़ाती है। दोस्तों बात करते हैं इसके ड्राइविंग डोर की। यहाँ पर आपको पानी की बोतल रखने के लिए जगह मिलती है, कुछ डॉक्यूमेंट वगैरह रखने के लिए जगह मिल जाती है। तो इस तरह का आपको इसका डोर मिलता है, ज़्यादा तो कुछ नहीं, ग्लास अप एंड डाउन करने के कंट्रोल्स हैं और एक ग्रैब हैंडल, इस तरह की चीज़ें आपको डोर के ऊपर मिल जाती हैं। दोस्तों इस गाड़ी के अंदर आपको चारों ही व्हील के अंदर डिस्क ब्रेक का ऑप्शन होता है, यानी कि डिस्क ब्रेक मिलेंगे। Hydraulic dual circuit vacuum assisted आपको यहाँ पर जो है इसकी ब्रेकिंग्स मिल जाती है। ड्राइवर के पास में आपको फायर एक्सटिंग्विशर जैसी सुविधा मिलती है जो कि अनइवन कंडीशन में काफ़ी सहायक होती हैं ये सब चीज़ें। ड्राइवर इनको तुरंत से इस्तेमाल कर सकता है। ड्राइविंग सीट की अगर बात करें दोस्तों तो काफ़ी बेहतरीन आपको यहाँ पर ड्राइविंग सीट मिलती है हेड आ, मतलब आ, इसके हेडरेस्ट के साथ में, जिसको कि आप छः तरह के डायरेक्शन में एडजस्ट कर सकते हैं, यानी कि इसको आप आगे पीछे भी एडजस्ट कर सकते हैं, इसकी हाइट को भी ऊपर नीचे एडजस्ट कर सकते हैं, प्लस इसको आप पीछे की साइड में रिक्लाइन भी एडजस्ट कर सकते हैं। दोस्तों नई गाड़ियों के अंदर आपको ABS plus EBD इस तरह की सुविधाएं मिलेंगी, जिससे कि आपकी जो ब्रेकिंग है वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग और काफ़ी पावरफुल हो जाती है। साथ ही मिलेगा यहाँ पर आपको पावर स्टीयरिंग, काफ़ी खूबसूरत आपको फोर स्पोक्स इसका पावर स्टीयरिंग मिलता है। बीच में मिलेगा Force Motors का एफ लोगो बैजिंग और यहीं पर आपको इसका हॉर्न बटन भी मिल जाता है। तो दोस्तों काफ़ी बेहतरीन पावर स्टीयरिंग है। साथ ही डिस्प्ले के ऊपर आपको काफ़ी सारे इन्फॉर्मेशन कलरफुल लाइट्स और साइंस के साथ में दिखाई देती हैं। अब आपको कुछ नए साइन और दिखाई देंगे क्योंकि BS6 गाड़ी होने के नाते यहाँ पर कुछ नई चीज़ें और ऐड हुई हैं जिनका भी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर शो हो जाता है। इस गाड़ी के ऊपर दोस्तों आपको तीन साल तीन लाख किलोमीटर तक की वारंटी कंपनी की तरफ से मिल जाती है। छोटा सा गियर शिफ्ट लीवर मिलेगा। इस गाड़ी के अंदर G thirty two fully synchromesh gear box का इस्तेमाल किया गया है। और अब आप दोस्तों अगर आप रिवर्स गियर लगाते हैं तो इसको आप प्रेस करके लगाएंगे, जो कि आपकी सेफ्टी के लिहाज से काफ़ी एक अच्छा फीचर्स यहाँ पर कंपनी के द्वारा दिया गया है। साथ ही दोस्तों एक छोटा सा बोनट स्पेस मिलता है जिसको ओपन करके अगर आपको अपने इंजन के अंदर कभी इंजन ऑयल वगैरह डालना है तो वो सब चीज़ यहाँ से आप आसानी से डाल सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपको देख सकते हैं इंजन का पूरा का पूरा कंपार्टमेंट दिखाई दे रहा है, जिसके अंदर आपको इसके सेंसर वगैरह है, कैटालिटिक कन्वर्टर है, प्लस इसके अंदर आपको अब डीजल एग्जॉस्ट फिल्टर भी लगाए गए हैं। वो सारी की सारी चीज़ें आपको यहाँ से दिखाई दे जाती हैं। बात करते हैं दोस्तों इसके पैसेंजर डोर की। जैसे ही हम डोर को ओपन करते हैं तो डोर के ऊपर हमें कोई पानी की बोतल वगैरह रखने के लिए जगह नहीं मिलती है। एक बेसिक सा सिंपल डोर हमें यहाँ पर दिखाई देता है। और अंदर की साइड में जब आप जाते हैं तो यहाँ पर आपको एक जो को पायलट सीट है, यानी कि ड्राइवर के पास वाली जो सीट है, जिसको कि हम कंडक्टर सीट कह सकते हैं, वो एडजस्टेबल फैसिलिटी के साथ में आती है। इसको आप लॉक करके फोल्ड भी कर सकते हैं और फिर आप इसको अपनी जो नॉर्मल कंडीशन है वहाँ पर भी ला सकते हैं, क्योंकि जब हम पीछे जाते हैं तो इसको हमें फोल्ड करके ही पीछे जाना पड़ता है और ट्रैवलर की गाड़ियों में इस तरह की व्यवस्था होती है। दोस्तों हम गाड़ी के अंदर जब जाके देखते हैं तो फ्रंट लुक हमें कुछ इस प्रकार का दिखाई देता है, काफ़ी व्यवस्थित और अमूमन पहले जैसा ही लुक हमें यहाँ पर दिखाई देता है, जिसके अंदर आपको जो इसके ब्लोअर हैं वो स्टैंडर्ड रूप से मिल ही जाता है। एयर कंडीशन आप अपने बजट के अनुसार और ऑप्शनली ले सकते हैं। मोबाइल चार्जिंग है, इमरजेंसी स्विचेज आपको काफ़ी सारी जगह पर देखने के लिए मिलेंगे। तो सारी के सारा जो डैशबोर्ड है और वो जो चीज़ें हैं जो पहले हमें बी एस फोर में मिला करती थी, वही सारी चीज़ें आपको अभी देखने के लिए मिलेंगी। मेन जो बदलाव हुआ है वो इसके इंजन के अंदर हुआ है। दोस्तों अगर पीछे की बात करें तो यहाँ पर आपको काफ़ी शानदार बेहतरीन सीट मिलती है। दो तरह की लाइट मिलेगी। नाइट के समय में आपको अगर लाइट जलानी है तो आप इसके नाइट लैंप का इस्तेमाल कर सकते हैं और बाकी ज़्यादा लाइट चाहिए तो आप इसकी मेन जो लाइट है उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप मुझे इंदौर के आसपास से देख रहे हैं तो आप वामन मोटर इंदौर में जो Force Motors के डीलर हैं वहाँ पर आप संपर्क कर सकते हैं। इंदौर में इसकी जो एक्सशोरूम प्राइस है वो लगभग साढ़े पंद्रह लाख के आसपास है और नई गाड़ी से आपको माइलेज जो है पंद्रह से सोलह किलोमीटर के आसपास मिलने की संभावना बताई जाती है। बाकी दे, देखना है देखना है दोस्तों कि आने वाले समय में ये गाड़ी आपको कितना माइलेज दे सक पाएगी।
दोस्तों इस गाड़ी की जो ओवरऑल लंबाई है वो छः हज़ार नौ सौ छियासठ एम एम के आसपास है और इसका जो व्हील बेस है इस गाड़ी के अंदर चालीस बीस इस तरह का एम एम का व्हील बेस आपको यहाँ पर मिल जाता है। दोस्तों काफ़ी जगह पे आपको यहाँ पर इमरजेंसी बटन्स मिलेंगे, दिखाई देंगे, जो कि पैसेंजर कभी किसी प्रकार की अनइवन कंडीशन में या इमरजेंसी के कंडीशन में इनको पुश करके ड्राइवर को सारी की सारी इन्फॉर्मेशन देने का यहाँ पर काम करते हैं। तो दोस्तों काफ़ी बेहतरीन गाड़ी है, भारत की सड़कों पर राज करती है ट्रैवलर फोर्स। अपने अगर ट्यूरिंग के पर्पज़ से आप इसको यूज करते हैं या स्टाफ बसेज के रूप में आप इसको यूज करते हैं तो काफ़ी बेहतरीन गाड़ी है। स्कूल बस का मैं पहले वीडियो बनाया हुआ हूं, अगर आप देखना चाहते हैं तो उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। दूसरा दोस्तों ट्रैक्स तूफान BS6 का भी रिव्यू मैंने ऑलरेडी बनाया हुआ है, अगर आप उसे भी देखना चाहते हैं तो उसका लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। दोस्तों काफ़ी मेहनत के साथ में वीडियो बनाया गया है, अगर अच्छा लगा है तो इसे लाइक एंड शेयर अवश्य करिएगा और मेरे चैनल Usha Ki Kiran पर अगर आप पहली बार आए हैं तो इसे आप सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो दोस्तों करते रहिएगा इस वीडियो को शेयर, क्योंकि यूट्यूब पर पहली बार आपको डिटेल हमारे ही चैनल पर देखने के लिए मिलेगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना, फिर मिलूंगा किसी नए वीडियो के अंदर, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।